नमस्कार साथियों, मैं Rishi गुजर आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। National Seed Corporation की ओर से कुछ वैकेंसियाँ निकाली गई है जो कि एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए है। तो आज अपन पूरा डिटेल से जानने वाले हैं। सबसे पहले देखिए ये जो वैकेंसियाँ है ये देखिए एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए भी है, इसके अलावा अदर स्टूडेंट के लिए भी है और ये सभी जॉब है गवर्नमेंट जॉब है। National Seed Corporation की ओर से ये वैकेंसियाँ निकाली गई है। यदि डेट की बात करें फॉर्म की तो यहाँ पे फॉर्म बताया है कि आपके कब से स्टार्ट होंगे, छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से आपकी इन वैकेंसियों के एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं। लास्ट डेट क्या है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की, तो वो है तीस नवंबर दो हज़ार चौबीस। यहाँ पे देखिए वेबसाइट दे रखी है W W India seeds dot com, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ से आप एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर पाएंगे। अब अपन वैकेंसियों की डिटेल की बात करें कि कौन कौन सी वैकेंसियाँ हैं। देखिए अपन जानते हैं कि कौन कौन सी यहाँ पे देखिए वैकेंसियाँ निकली है। अपन वैकेंसियाँ जानने वाले हैं जो कि एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए है, वही वैकेंसी अपन जानेंगे। तो सबसे पहले देखिए अपने पास यहाँ पे पोस्ट है मैनेजमेंट ट्रेनिंग क्वालिटी कंट्रोल की। ये देखिए इसकी यहाँ पे दो पोस्ट है। कितनी पोस्ट है? दो पोस्ट है मैनेजमेंट ट्रेनिंग में क्वालिटी कंट्रोल की। नेक्स्ट देखिए अपने पास वैकेंसी है, कौन सी वैकेंसी है अपने पास यहाँ पे वैकेंसी है ट्रेनिंग एग्रीकल्चर की। कौन सी है? ट्रेनिंग एग्रीकल्चर की वैकेंसी है जिसमें उनचास पोस्ट है। कितनी? उनचास पोस्ट है यहाँ पे ट्रेनिंग एग्रीकल्चर में। नेक्स्ट अपने पास वैकेंसी है ट्रेनिंग में देखिए क्वालिटी कंट्रोल की। कौन सी? क्वालिटी कंट्रोल की। इसकी कितनी पोस्ट है? ग्यारह पोस्ट है। कितनी पोस्ट है यहाँ पे? ग्यारह पोस्ट है। नेक्स्ट देखिए अपने पास वैकेंसी है ट्रेनिंग में मार्केटिंग की। मार्केटिंग की इसमें कितनी पोस्ट है? तैंतीस। देखिए इसमें पोस्ट कितनी पोस्ट है? तैंतीस इसमें पोस्ट है। नेक्स्ट अपन वैकेंसी की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास कौन सी वैकेंसी है एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए? नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे वैकेंसी है ट्रेनिंग में एग्रीकल्चर स्टोर्स पे। कितनी पोस्ट है इसकी? देखिए यहाँ पे उन्नीस पोस्ट है। कितनी पोस्ट है? उन्नीस पोस्ट है। तो ये कुछ वैकेंसी है जो कि एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए है। कौन कौन सी है? एक तो है सबसे पहले मैनेजमेंट ट्रेनिंग। कौन सी है? मैनेजमेंट ट्रेनिंग की है जो कि क्वालिटी कंट्रोल की है। एक कौन सी है? ट्रेनिंग में है एग्रीकल्चर की। एक है ट्रेनिंग में क्वालिटी कंट्रोल की, एक है ट्रेनिंग में मार्केटिंग की, और एक कौन सी है अपने ट्रेनिंग में एग्रीकल्चर स्टोर्स की, जिसकी उन्नीस पोस्ट है। ये हो गए अपने एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए पोस्ट। अब देखिए यहाँ पे है टोटल एक सौ अट्ठासी पोस्ट है। इन एक सौ अट्ठासी में से एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए है लगभग एक सौ तेरह चौदह पोस्ट है। वो है कितनी? एक सौ तेरह से चौदह पोस्ट है वो एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए ही है, जिनमें एग्रीकल्चर वाला ही अप्लाई कर सकता है। जॉब को कहाँ पे लगेगी? तो देखिए NSC के जो यहाँ पे ऑफिस है या हेडक्वार्टर है वहाँ पे आपकी जॉब लगने वाली है। तो National Seed Corporation में आपकी जॉब लगेगी, जो कि ये गवर्नमेंट है, कोई प्राइवेट नहीं है। अब नेक्स्ट अपन जानते हैं कि इनकी योग्यता क्या क्या रखी गई है। तो सबसे पहले देखिए अपनी पोस्ट कौन सी है। यहाँ पे पोस्ट अपने मैनेजमेंट ट्रेनिंग की क्वालिटी कंट्रोल की। इसमें देखिए एमएससी एग्रीकल्चर रखी गई है। क्या रखी गई है? एमएससी एग्रीकल्चर से आपने कर रखी है, साठ परसेंट आपके मार्क्स है, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। नेक्स्ट अपन बात करें तो नेक्स्ट देखिए अपने कौन सी पोस्ट की अपन जानते हैं। नेक्स्ट अपने पोस्ट है यहाँ पे ट्रेनी एग्रीकल्चर। ट्रेनी एग्रीकल्चर की योग्यता क्या रखी है? बीएससी एग्रीकल्चर विथ साठ परसेंट मार्क्स है और इसके अलावा आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। नेक्स्ट अपन पोस्ट की बात करें तो देखिए ट्रेनी, ट्रेनी में कौन सी? क्वालिटी कंट्रोल। इसकी देखिए यहाँ पे क्या योग्यता रखी गई है, बीएससी एग्रीकल्चर से आपने कर रखा हो साठ परसेंट मार्क्स के साथ विथ आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो।
नेक्स्ट अपने पोस्ट कौन सी है, ट्रेनिंग मार्केटिंग की है। इसमें देखिए साठ परसेंट आपके बीएससी में मार्क्स होने चाहिए। इसके अलावा कंप्यूटर की आपको नॉलेज होनी चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। नेक्स्ट अपन पोस्ट की बात करें तो देखिए नेक्स्ट अपने पोस्ट कौन सी है, यहाँ पे देखिए अपने ट्रेनी एग्रीकल्चर स्टोर की बात करें तो इसमें भी देखिए बीएससी एग्रीकल्चर से आपने कर रखी है साठ परसेंट मार्क्स के साथ विथ आपको कंप्यूटर की नॉलेज है, तो आप इनमें अप्लाई कर सकते हो। तो ये आपको समझ में आ गया होगा अपने एग्रीकल्चर की जो पोस्ट थी उनकी क्या योग्यता है। मेन आपकी बीएससी एग्रीकल्चर से होनी चाहिए साठ परसेंट मार्क्स के साथ विथ आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। कंप्यूटर की नॉलेज का कोई भी सर्टिफिकेट यहाँ पे नहीं मांग रहे हैं, केवल बोल रहे हैं कि आपको नॉलेज होनी चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। तो नेक्स्ट देखिए अपन सैलरी जानते हैं कि इन वैकेंसियों की आपको सैलरी कितनी मिलेगी। तो सबसे पहले देखिए मैनेजमेंट ट्रेनिंग है, इसकी सैलरी की बात करें तो सत्तावन हज़ार नौ सौ बीस रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। नेक्स्ट देखिए सीनियर ट्रेनिंग की बात करें तो इकतीस हज़ार आठ सौ छप्पन पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। ट्रेनिंग की बात करें तो चौबीस हज़ार छः सौ सोलह रुपये आपको सैलरी मिलने वाली है। इसके अलावा इनमें एच आर ए और ये सब क्या है ऐड होते जाएंगे, तो ये आपकी सैलरी हो गई। बाकी देखिए age limit की बात करें तो यहाँ पे age limit दे रखा है। सबसे पहले मैनेजमेंट ट्रेनिंग की बात करें तो सत्ताईस साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। सीनियर ट्रेनिंग की भी सत्ताईस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और ट्रेनिंग की भी सत्ताईस साल से ज़्यादा आपकी एज है वो नहीं होनी चाहिए। मैक्सिमम एज में देखिए कुछ कैटेगरी को यहाँ पे छूट भी दे रखी है, जो कि आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट अपन बात करें इनके सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सबसे पहले देखिए मैनेजमेंट ट्रेनिंग की बात करें तो मैनेजमेंट ट्रेनिंग में क्या होगा, कंप्यूटर बेस्ड आपका पेपर होगा। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद फिर आपका है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद फिर आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। तीन स्टेज में आपका सिलेक्शन होगा। सीनियर ट्रेनिंग का भी सेम है, सबसे पहले आपका पेपर होगा कंप्यूटर बेस पे, फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और फिर आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। ट्रेनिंग का भी यही है, पहले आपका पेपर होगा, फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। अब देखिए ये जो वैकेंसी मैंने बताई है इनमें से देखिए कोई भी एक पोस्ट के लिए आप है अप्लाई कर सकते हैं। एक candidate should apply for only one post, यानी केवल एक ही पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि जैसे ट्रेनिंग के लिए भी आपने कर दिया, क्वालिटी कंट्रोल के लिए भी आपने कर दिया, ऐसा नहीं कर सकते। आप केवल एक ही वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। वो आप देख लीजिएगा कि किस पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है। आप है ज़्यादा वैकेंसियों के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। Exam Pattern की बात करें तो यहाँ पे Exam Pattern बता रखा है। देखिए सीबीटी मोड पे आपका पेपर होगा, नब्बे मिनट आपको टाइमिंग मिलेगी, सौ क्वेश्चन होंगे। अब इन सौ क्वेश्चन में पार्ट फर्स्ट होगा, उसके सत्तर क्वेश्चन होंगे। ये सत्तर क्वेश्चन है मेन आपके एग्रीकल्चर के होंगे, तीस आपके क्वेश्चन होंगे पार्ट सेकंड में, वो किसके होंगे, आपके रीजनिंग के होंगे, करंट अफेयर के होंगे, जीके के होंगे और इसके अलावा कंप्यूटर के होंगे और इसके अलावा इंग्लिश लैंग्वेज के होंगे। ये आपके क्वेश्चन हो जाएंगे। इसके अलावा देखिए इसमें क्या होगा, आपको एक क्वेश्चन है, प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, zero point two five marks की यहाँ पे माइनस मार्किंग भी है। सौ नंबर का आपका पेपर होने वाला है। कितने नंबर का, सौ नंबर का। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है वो कितने रखे हैं, पैंतीस यहाँ पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखे हैं जो कि सौ में से होंगे। तो ये पेपर का पैटर्न भी आपको समझ में आ गया होगा कि टोटल आपके सौ क्वेश्चन आएंगे, जिसमें सत्तर तो आपके सब्जेक्ट के होंगे और तीस क्वेश्चन आपके और ये जो सब्जेक्ट है उनके होंगे। इसमें माइनस मार्किंग भी है और पैंतीस मार्क्स आपको लाने होंगे, मिनिमम पासिंग मार्क्स है ये। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए आप इसके एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर दीजिएगा। ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे दे रखी है, आप देख सकते हैं W W dot India seeds dot com, ये ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ से आप इसके एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। आप देख लीजिएगा कि आप किस किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, केवल एक ही पोस्ट के लिए है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए ये जो वैकेंसी है इनके एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस की बात करें तो यहाँ पे देखिए दे रखा है ए ए नॉन रिफंडेबल फीस पाँच सौ रुपये प्लस जीएसटी चार्ज, इसके अलावा पाँच सौ रुपये आपकी प्रोसेसिंग फ़ीस लगेगी। टोटल फीस की बात करें तो एक हज़ार रुपये आपकी फ़ीस लगने वाली है। कौन कौन सी कैटेगरी, जनरल कैटेगरी हो गई, ओबीसी कैटेगरी हो गई, इनके कितने लगेंगे एक हज़ार रुपये। इसके अलावा एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी के जो कैंडिडेट है उनका कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, वो निःशुल्क इनके एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। एक हज़ार किनके लगेंगे, आपकी जनरल कैटेगरी हो गई, ओबीसी के जो कैंडिडेट है उनके लगेंगे यहाँ पे एक हज़ार। बाकी एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी वाले निःशुल्क इनके एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट आपको पता होगी, वहाँ से जाके और आप इसके एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए डेट दे रखी है छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है, लास्ट डेट तीस नवंबर दो हज़ार चौबीस है और आपके एग्जाम की डेट यहाँ पे दे रखी है बाईस दिसंबर दो हज़ार चौबीस को आपके पेपर हो सकता है इसका, ये जो वैकेंसियाँ हैं इनका। तो ये देख लीजिएगा, आप यदि एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहे तो कर दीजिएगा, बाकी ये नोटिफिकेशन ले लीजिएगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहाँ से आप डिटेल देख लीजिएगा। और कुछ आपको पूछना हो तो Rishi.agro के नाम से अपनी insta id है, वहाँ आके और आप हमसे पूछ सकते हैं। बाकी फिर अपन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।